आज भी उसी प्रकार की एक डिक्टेटर सरकार हमारे देश पर राज कर रही है, जिसे हटाना अति आवश्यक हो जाता है। ये जो पूरा लेजिस्लेटिव एक्सरसाइज करने का प्रयास, एक विधेयी कार्रवाई करने का प्रयास केंद्र सरकार कर रही है, ये पार्लियामेंट के, राज्यसभा के अधिकार क्षेत्र के बाहर है। बेंगलोर में भी बैठक हुई, मैं उस बैठक में मौजूद था, उस कमरे में मौजूद था। वहां पे नेताओं की तमाम जो बड़े-बड़े जनप्रतिनिधि पहुंचे थे, उन सबकी एक ही राय थी, और राय ये थी कि व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाएं, मतभेद और मनभेद, ये म से शुरू होने वाले तीन महत्वपूर्ण शब्द, मनभेद, मतभेद और महत्वाकांक्षा, इन तीनों को दरकिनार कर कर देश को बचाने के लिए सबको साथ आना होगा। और देश पर महंगाई का आक्रमण हुआ है, देश इस समय बेरोजगारी की चुनौती से जूझ रहा है, एक निकम्मी सरकार, एक निर्दयी सरकार के आक्रमण से देश बचने का प्रयास कर रहा है। देश को बचाने के लिए जनप्रतिनिधि जन आवाज सुनकर साथ आए हैं और मुझे लगता है कि इसका निष्कर्ष जो निकलेगा वो बहुत अच्छा निकलेगा। 77 के दौर में भी ऐसा ही हुआ था। इंदिरा गांधी जी की एक बहुत ही शक्तिशाली सरकार को हटाने के लिए कई राजनीतिक दल, विपरीत विचारधारा के राजनीतिक दल, जनता पार्टी से लेकर वामपंथी, कम्युनिस्ट से लेकर सोशलिस्ट, सब एक छतरी के नीचे आए थे, क्योंकि उस समय की मांग थी कि एक निर-, एक डिक्टेटर सरकार को हटाना है। आज भी उसी प्रकार की एक डिक्टेटर सरकार हमारे देश पर राज कर रही है, जिसे हटाना अति आवश्यक हो जाता है। भारत देश के उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के आदरणीय सभापति जी को एक चिट्ठी लिखकर, एक पत्र लिखकर साफ तौर पर यह बात रखी है कि दिल्ली सरकार की शक्तियां छीनने वाला जो अध्यादेश केंद्र सरकार लाई है, उसे संसद में पेश करना, उसका इंट्रोडक्शन नाजायज है, अनुचित है, इम्परमिसिबल है। 11 मई 2023 को सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने एक सर्वसम्मति से यूनैनिमस निर्णय दिया था, जिसके तहत तमाम शक्तियां अफसरशाही से संबंधित, सर्विसेज से संबंधित, अफसरों से काम लेने की, उनको काम देने की जो शक्ति है, वो चुनी हुई, लोकतांत्रिक ढंग से चुनी हुई अरविंद केजरीवाल जी की सरकार में है। ये बात सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय के माध्यम से सिद्ध करी। 11 मई 2023 को यह फैसला आया और मात्र 8 दिन के भीतर केंद्र सरकार एक ऑर्डिनेंस लाकर, एक अध्यादेश लाकर इस फैसले को उलट देती है, पलट देती है, ओवरटर्न कर देती है। इस अध्यादेश को अब राज्यसभा में इंट्रोड्यूस करने की कवायद केंद्र सरकार द्वारा की जा रही है कि राज्यसभा से और लोकसभा से इस पे मोहर लगवाकर इसे कानून के रूप में तब्दील कर दिया जाए। इसे देश की संसद में पेश करना, इसे इंट्रोड्यूस करना गैर कानूनी होगा, इम्परमिसिबल होगा, नाजायज होगा। और इसके तीन मुख्य कारण हैं जो आज मैंने एक चिट्ठी के माध्यम से माननीय सभापति महोदय को, चेयरमैन साहब को राज्यसभा के बताए हैं। पहला कारण यह है कि किसी भी सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को बदलने के लिए या उसे ओवरटर्न करने के लिए जो आधार है उस सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का, उस आधार को बदलना पड़ता है। अगर आप आधार नहीं बदलेंगे और मात्र एक अध्यादेश लाकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलटने का प्रयास करेंगे तो वो गैर कानूनी ठहराया जाता है। No law can nullify a Supreme Court judgment without changing the basis of the Supreme Court judgment. ये मेरा पहला पॉइंट था, पहला बिंदु। दूसरा कारण कि इस बिल को क्यों नहीं इंट्रोड्यूस करना चाहिए, पेश करना चाहिए, वो ये है कि देश के संविधान के अनुच्छेदों को, आर्टिकल्स को प्रभाव देने के लिए या उसे पूरा करने के लिए, सप्लीमेंट करने के लिए या इफेक्ट देने के लिए ही कानून बनाए जाते हैं। आज इस अध्यादेश के माध्यम से संविधान के अनुच्छेद 239 डबल ए को तहस नहस किया गया है, ना कि उसे प्रभाव में लाने के लिए या पूरा करने के लिए अध्यादेश लाया जा रहा है। ये इफेक्ट देने के लिए या सप्लीमेंट करने के लिए संविधान के आर्टिकल 239 डबल ए को नहीं लाया गया कानून। ये कानून उस अनुच्छेद की धज्जियां उड़ा देता है और संविधान का जो असल लेटर एंड स्पिरिट है उसे तार तार करता है। ये दूसरा कारण है कि क्यों नहीं इस प्रकार का कानून संसद के भीतर लाया जाना चाहिए। और तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण कारण जो मैंने अपनी चिट्ठी में भी लिखा है कि क्योंकि अब ये नया अध्यादेश भी सुप्रीम कोर्ट के विचाराधीन है, सुप्रीम कोर्ट ने इस पे कार्रवाई करने के लिए फिर से एक पांच जजों की संवैधानिक पीठ का गठन कर दिया है और ये पांच जजों की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच अब इसकी वैधता, इसकी कि ये संवैधानिक है कि नहीं है, इस पर गहन चर्चा कर कर, बहस कर कर अपना निर्णय देगी। तो जब ये मसला जब तक सुप्रीम कोर्ट के विचाराधीन है, सब जुडिस है, तब तक उसे संसद में नहीं पेश करना चाहिए और उस पर किसी प्रकार की बहस या वोटिंग नहीं होनी चाहिए। ये जो पूरा लेजिस्लेटिव एक्सरसाइज करने का प्रयास, एक विधेयी कार्रवाई करने का प्रयास केंद्र सरकार कर रही है, ये पार्लियामेंट के, राज्यसभा के अधिकार क्षेत्र के बाहर है, अधिकार क्षेत्र में नहीं आता, क्योंकि ये कानून ही पूरे तरीके से गैर कानूनी और असंवैधानिक है। ये तीन कारण बताते हुए मैंने चेयरमैन साहब से विनती करी है कि इस कानून को विड्रॉ करें, इसे कतई भी इंट्रोड्यूस ना होने दें, पेश ना होने दें और केंद्र सरकार को ये हिदायत दें कि इस प्रकार के गैर कानूनी अध्यादेश या गैर कानूनी बिल्स पार्लियामेंट के भीतर नहीं आने चाहिए। देश के संघीय ढांचे की रक्षा की जाए, ये हमारा राइट है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस प्रकार से चेयरमैन साहब अगर सदन के भीतर हमारी बात नहीं सुन रहे, अगर हमें सदन के भीतर नहीं बोलने दिया जा रहा, तो एक चिट्ठी लिखकर, एक लेटर लिखकर अपने सारे जो जो कानूनी दलीलें हैं वो माननीय चेयरमैन साहब के सामने रखें ताकि वो उचित फैसला ले सकें। आ, मैं यही उम्मीद करूंगा कि चेयरमैन साहब संविधान को, संविधान की मर्यादा को और इस देश के लोकतंत्र की जो मूलभूत भावना है उसका ख्याल करते हुए इस प्रकार के अध्यादेश को पेश नहीं होने देंगे और सरकार को ये हिदायत दें कि इस प्रकार के गैर कानूनी कामों में मत पड़ो।